प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ़ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। एक आई हूँ आप सभी के लिए चैनल मैसेज एंड बहुत ही डिफरेंस सी एनर्जी है और बहुत अच्छे से इस एनर्जी को मतलब मैं फील की हूँ। इनफैक्ट आप भी फील कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज़ों को हम जैसे नाम नहीं दे पा रहे थे या नहीं समझ पा रहे थे कि एक्चुअल में जो चीज़ें घट रही हैं वो किस रीज़न से, किस पर्पज़ से घट रही है। तो वही सब सब मैं आपको बताने वाली हूँ। तो आपने थंबनेल में आज पढ़ा होगा, जहाँ पे मैंने क्वांटम मेटामॉर्फोसिस के बारे में बात की है, जहाँ पे ट्रांसफॉर्म योर माइंड यानी 3D माइंड। तो अगर मैं इसके बारे में बात करूँ तो ये एक क्वांटम थ्योरी है, लेकिन इसको छोड़ कर के मैं आपको बस इतना समझाऊंगी, क्योंकि फिर मैं इसको समझाने बैठूंगी तो मुझे बहुत सारी थ्योरी की एक्सप्लेनेशन करना होगा। बट इतना मैं बताना चाहूँगी कि इसका मीनिंग क्या है। मीनिंग ये है कि ये, ये एक ऐसी थ्योरी यानी कि एक ऐसी वेवलेंथ है जहाँ पे एनर्जीज जैसे कि रिदम वाइज चलती हैं, जो हम बहुत समय से इस एनर्जी को भी फील कर रहे थे। रिदम इन द सेंस कि जैसे एक वो होता है ना, ट्विनिंग चलती है, जैसे मान लो कि म्यूजिक में आपने देखा होगा कि ऊपर नीचे एक रिदम चलती रहती है, ठीक है, जैसे लाइनिंग ऊपर जाना फिर नीचे आना फिर ऊपर जाना फिर नीचे आना, इस तरह से एक वेव है, ये एक वेव वेव लेंथ है, ठीक है। तो जो ये वेव लेंथ है, जो क्वांटम मेटा मेटाफोर्सिस जो एनर्जी है, जो ये थ्योरी है, सिद्धांत है, ये बात करता है आपके उस लेवल की जहाँ पे जो थ्री डी लाइफ की जो मैट्रिक्स है वो तो हो जाती है कम, और जो आपका सबकॉन्शियस माइंड है उसकी जो वेवलेंथ है वो हो जाती है एक्टिव। तो जैसे कि ये चेंजेस आप देख पा रहे होंगे पिछले काफ़ी समय से ये शुरू हुई है, और ख़ासकर इसका जो शुरुआत हुआ है ये 18 सितंबर से हुआ है। जैसे कि लूनर इक्लिप्स गया है, लूनर इक्लिप्स से जो आपने थोड़ा सा एनर्जीज में एक बवाल देखा था जिसमें आप घबरा गए थे, परेशान हो गए थे और एक अजीब सी डिस्ट्रक्शन एनर्जी आपने अपने अंदर अनुभव की। वो एनर्जी एक्चुअल में आपकी इसलिए हुई क्योंकि क्योंकि हम लोग ना एक ऐसी ऐसी अपनी एक नेचर है कि हम जिस चीज़ से जुड़ते हैं ना उसे हम अपना बना लेते हैं और उससे हम जुड़ के रह जाते हैं और उस चीज़ से बदलना हमें अच्छा नहीं लगता। जैसे कि मान लो आपको कोई एक चीज़ आपको पसंद आ गई या कोई एक हैबिट है आपकी और वो उस हैबिट में आप ढल गए हो, तो उस हैबिट को बदलना आपके लिए इजी नहीं होता, और जब वो हैबिट बदलती है तो वो आपको काफ़ी तकलीफ़ देती है, आपको डिस्ट्रैक्ट करती है। इसी तरह जो हमारे माइंड का जो वेव था, वो पूरा वेव एक तरह से पूरा हिल गया था। जैसे पानी पानी को एक पानी शांत रखा है, पानी को हम हिला देंगे तो उसमें बहुत सारी कंपन पैदा हो जाएगी। वही पानी अपने आप में क्या हो जाएगा, उथल पुथल मचाएगा या अपने आप में एक वाइब्रेशन क्रिएट करेगा और उसी तरह वो पानी पूरी तरीके से हिल जाएगा या घुल मिल जाएगा, ये कह लो, ठीक है। तो इसी तरह हमारा ब्रेन का जो कटोरा है, ठीक है, मैं सिर्फ एग्जाम्पल तौर पे बता रही हूँ, it mean इसका मतलब ये नहीं है कि वो कटोरा ही है, ठीक है, आपको सिर्फ समझना है। तो जैसे अपना ब्रेन है, ब्रेन के अंदर जितने भी इमोशंस थे हमारे, जितने भी बिलीफ सिस्टम थे, जितने भी हमने आज तक की नॉलेज को गेन किया या थ्री डी लाइफ से जाना समझा, वो सारी चीज़ें एक साथ में, जैसे मान लो किसी ने हमको झकझोर दिया, जो कि ये लूनर इक्लिप्स था, जिसमें हमारे पूरे इमोशंस, पूरी एनर्जी इनबैलेंस हुई, जिसमें पूरे इमोशंस मिक्सअप हो गए, जिसे डिस्ट्रैक्टेड एनर्जी हमने कह सकते हैं या हमने अनुभव की थी लूनर इक्लिप्स के आसपास की टाइम में। और वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट थी क्योंकि एक साथ में ना अच्छी चीज़ें भी आ रही थी, एक साथ में बुरी चीज़ें भी आ रही थी, एक साथ में गिल्ट भी आ रहा था, एक साथ में पर्पस भी आ रहा था, एक साथ में प्रेम भी आ रहा था, डिटैचमेंट भी आ रही थी, यानी कि एक साथ में सारी उथल पुथल वो शुरुआत हो गई थी, जिसमें ब्रेन जो था थक गया था कि समझ में नहीं आ रहा था कि करना क्या है एग्जैक्टली में। ना तो स्पिरिचुअल एनर्जी से भी इतना बैलेंस नहीं हो पा रहा था। अगर स्पिरिचुअल एनर्जी से हम वर्क कर रहे थे, जैसे कि मेडिटेशंस वगैरह, तो वो भी कहीं ना कहीं ब्रेन में एक हैवीनेस पैदा कर रही थी, हार्ट पे एक हैवीनेस पैदा कर रही थी, सांस ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आ रही थी। वो सारी चीज़ें जो थी ना अभी आपने फेस की है। मैं क्यों एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि आप इस चीज़ को अच्छे से समझ पाओ जो मैं आज कहने वाली हूँ, ठीक है। तो वो एक टाइम था जहाँ पे हमारे ब्रेन को झकझोरा गया, जहाँ जहाँ हमारे कुछ ऐसे मोमेंट या कुछ ऐसी हरकतें या कुछ ऐसी गलतियाँ हमसे हुई या कुछ भी अच्छा बुरा एक्सपीरियंस था जो हमारे कहीं ना कहीं डीपेस्ट में कहीं ना कहीं छुपा हुआ था, उन सबको भी बाहर निकाला गया था। कोई ट्रोमा, कोई गलती, कोई गिल्ट, यानी कि सब कुछ एकदम से बाहर आ गया था, जो कहीं ना कहीं हम उस पर पर्दा डाल के या कहीं ना कहीं हम उसे सहमत होके उसको छोड़ चुके थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी हुई और जैसे ही हम इसमें टैप इन किए तो वो सारी चीज़ें हाईलाइट हो गई और वो सारी सामने आ गई और ये बहुत डिस्ट्रक्टिव एनर्जी हो गई। लेकिन धीरे धीरे आपने अपनी एनर्जी में अब पाया कि आप एक डिटैचमेंट की तरफ जाना शुरू हो गए। आपका जो इंटरेस्ट था, पहले जो भी खाने का इंटरेस्ट था या कुछ करने का जो क्रिएटिव साइड था या जो जो भी आपकी हॉबी थी, एक्स वाई जेड जो भी आपका इंटरेस्ट था, अगर आपने नोटिस किया हो तो आपका किसी भी तरफ ध्यान नहीं जा रहा है।
इवन आपके अंदर से ना प्रॉपर एक, जैसे कि हम इसे स्पिरिचुअल वे, वे में बात करें, जैसे कि अपने टॉपिक पे आएँ तो जैसे हम बैराग कहते हैं, ठीक है, जहाँ से सब चीज़ से राग हट गया और बैराग आ गया, जहाँ पे हम किसी चीज़ से जुड़ नहीं पा रहे, किसी चीज़ से हम कनेक्ट नहीं कर पा रहे, अपने इमोशंस जो हैं वो एक तरह से स्थिर हो गए हैं, जो कुछ अच्छा नहीं लग रहा कुछ भी करना, ठीक है। क्यों ऐसा हुआ, यही मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो जैसे कि मैंने एक बात की आपको कि आपका जो 3D माइंड है वो ट्रांसफॉर्म हो चुका है, ट्रांसफॉर्मेशन की गति से चल रहा है और ये ट्रांसफॉर्मेशन आपका सोलर इक्लिप्स तक प्रॉपर चलेगा, जिसमें मैं ये कह सकती हूँ कि काफ़ी हद तक हम सुधार कर चुके हैं, काफ़ी हद तक हम बहुत सारी चीज़ों को देखने में सक्षम हो चुके हैं और इवन आप आगे भी इन चीज़ों को अनुभव करोगे जो अब मैं बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपके अंदर जो पुरानी चीज़ें गई हैं और जो नई चीज़ों ने इंटर किया है वो चीज़ें क्या-क्या हैं जो आप इस समय महसूस कर रहे हैं, ठीक है, उसके बारे में मैं बात करूँगी, जिससे आपको सही में समझ में आ जाएगा कि आपका जो ब्रेन है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है या अभी भी आप ट्रांसफॉर्म मतलब ब्रेन की उस उथल-पुथल में ही फंसे हुए हैं जिससे हमें बाहर आना है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट में बात करूँ तो देखने की इच्छा, देखने की इच्छा मीन्स कि आपका जो देखने का नज़रिया है वो बदल गया है। आप अपने सराउंडिंग की एनर्जी में एक, एक नया नज़रिया देख रहे हैं। जैसे कि पहले किसी चीज़ में आपको शिकायत थी, ठीक है, पहले किसी इंसान से शिकायत थी, पहले किसी Job/ Carrier की चीज़ से रिला-, मतलब शिकायत थी, तो वहाँ पे अब आप उसको एक अलग नज़रिए से देख रहे हो। यानी कि पहले आप उस चीज़ से परेशान हो जाते थे या वो, वो आप चीज़ आपको थका देती थी या वो आपको एक तरह से परेशान करती थी। अभी वो चीज़ क्या है ना, आपको परेशान नहीं कर रही, बल्कि आप उस, उस चीज़ का, उस पार्ट का दूसरा नज़रिया देख पा रहे हैं। ऐसा किसी के साथ हो रहा है? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट, आपकी जो, अ, फ्रीडम वाली एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा जनरेट हो रही है। इस समय ना आपको ये लग रहा है कि ना तो DM की टेंशन है आपको, ना 3D लाइफ की चीज़ों की टेंशन है, आपको लग रहा है कि बस मुझे अब खुश रहना है, हैप्पी रहना है, और उसके तरफ आप काम भी कर रहे हैं। आप अपने आप को ना अंदर से, ऐसा नहीं है कि रहने की कोशिश कर रहे हैं, लाइक कि आप अपने अंदर ऐसा महसूस कर पा रहे हैं, लाइक जैसे आप बहुत फ्री हो गए हैं, जैसे आपकी लाइफ में बहुत सारा जो बर्डन था वो उतर गया है, अंदर से आपकी जो फीलिंग आ रही है ना एकदम फ्रीनेस आ रही है, फ्रीडम वाली एनर्जी, एकदम फ्री हो गए हैं। वो एक आपके अंदर एनर्जी डेवलप हो गई है। और आपकी जो इमेजन की जो पावर है वो इतनी स्ट्रॉन्ग हो गई है कि अगर आपने नोटिस की हो तो, मैं हमेशा कहती हूँ कि आप अपनी ही चीज़ों पे नोटिस किया करो। जैसे कि आप जो सोच रहे हैं ना, वो सोचने की जो पावर है वो चेंज हो गई है। पहले जैसे कि आप सीमित सीमित चीज़ों के बारे में सोचते थे, जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल कि जैसे कि पैसे के बारे में सोचना, कैरियर के बारे में सोचना या लव के बारे में सोचना या फिर थ्री डी लाइफ के बारे में सोचना, वो एक सीमित सोच थी आपकी, ठीक है। अभी जो इमेज कर रहे हैं ना आप, आप एक वर्ल्ड लेवल पे इमेज कर रहे हैं, एक वर्ल्ड चेतना के रूप में काम कर रहे हैं। आप हर चीज़ की एक अलग नज़रिए से एक इमेजेस क्रिएट कर रहे हैं, यानी कि आप लोअर फ्रिक्वेंसी से उठ के उसकी जो हायर पोटेंशियल है उसकी तरफ आगे बढ़ रहे हैं। जैसे कोई भी चीज़ है उसकी आप सिर्फ उस बेसिक सी चीज़ को नहीं देख रहे हैं, उस बेसिक से जो निकलने वाली जो उसकी एक, जैसे कि एक छोटा पौधा है, जैसे बीज हम ज़मीन में डालते हैं और उसके बेसिक जो है जड़ें हैं, जड़ों के हम सिर्फ जड़ों को या उस छोटे से तने को नहीं देख रहे हैं, हमको पता है कि इस बेसिक के साथ में जो एक बड़ा सा हंसता खेलता खा फूलता जो एक पेड़ है और जिसमें जो फल है वो क्या क्या कर देगा। तो आपको एक छोटी सी चीज़ आपको बता रही है कि इसका क्या बहुत बड़ा इफ़ेक्ट सबके लाइफ में आ सकता है, उससे क्या किस किस की लाइफ चेंज हो सकती है। यानी कि इस तरह की चीज़ों में आप बहुत इमेजेस क्रिएट कर रहे हैं, अपने अंदर ऐसा फील कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, पहले जो आप थे, जैसे कि पहले ना आप जो सोचते थे तो अपने सोच में एक फॉग महसूस करते थे, एक धुंधलापन होता था। जैसे कि मान लो आपके अंदर ना डीप थिंकिंग चलती थी लेकिन आपको क्लियरिटी नहीं मिलती थी। आप सोच सोच के सोच सोच के अपने माइंड को थकाते थे और फिर खुद भी थक के परेशान होते थे। लेकिन अभी क्या है ना कि जैसे आपके विचार जैसे कि एक करंट की तरह दौड़ रहे हैं, आप किसी चीज़ के बारे में सोचे इमीडिएटली आपको सॉल्यूशन उसका मिल रहा है, आपका माइंड जो है आपको सॉल्यूशन दे रहा है उस चीज़ का कि नहीं नहीं इसको नहीं इस तरह से, ये नहीं ये ये मतलब जो एक अंधकार था आपके माइंड में, आपके मन में, जो आपको क्लियरिटी नहीं करता था, वो क्लियरिटी अब आपकी यहाँ से शुरू हो रही है। यानी कि आप रियलिटी को देख पा रहे हैं एंड आपका माइंड जो है आपके साथ अलाइनमेंट में कनेक्ट हो रहा है या आ रहा है, जिस वजह से आपको एक छोटी सी चीज़ भी बहुत बड़ा सॉल्यूशन दे के जा रही है। यानी कि आपको सॉल्यूशंस मिलना शुरू हो चुके हैं, ठीक है। दूसरा, आप जैसे मैंने भी कहा आपको कि कुछ चीज़ें जो हैं वो आपको समझ में आ रही हैं कि ये जो चीज़ें आपकी लाइफ में आई हैं उसके पीछे का रीज़न क्या है। और दूसरी बात, जो बीते समय में आपने जो एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन देखा है, एक बदलाव देखा है, उस बदलाव के पीछे क्या कहानी रही है, वो आप अब पढ़ पा रहे हैं अपने अंदर कि आपके जीवन में जो भी पीछे एक चला सिनेरियो जिसमें अप्स एंड डाउन जो भी रहा, अच्छा बुरा, वो आपको बेहतर पता होगा, मैं ज़्यादा उस पर नहीं जाऊंगी। तो जो बदलाव आपने अनुभव किया, बहुत ट्रांसफॉर्मिंग ट्रांसफॉर्म आपकी लाइफ हुई, बहुत संघर्ष भरा जीवन जो आपने पीछे देखा, वो कहानी अभी आप बैठ के सोच रहे हैं कि वो आपके साथ में जो एक एक किस्सा, एक एक घटना, एक एक मोमेंट, एक एक थॉट्स, एक एक फीलिंग, एक एक रियलाइजेशंस, वो सब आपके कुछ, यानी कि इस समय जो आप एक हायर बीइंग को फील कर रहे हैं अपने अंदर की, उसके लिए आपको प्रिपरेशन के लिए वो सब आपके जीवन में घट रहा था। यानी कि जैसे मान लो कि हम किसी की बुक पढ़ते हैं तो हम उसके जीवन का बारे में पढ़ते हैं, वो अपने जीवन के बारे में लिखता है कि उसके जीवन में पहले क्या था, फिर कैसे वो बदल गया, कैसे उसकी लाइफ में टर्न पॉइंट आया, कैसे उसका जीवन बदल गया, कैसे वो आध्यात्मिकता के पथ पे चला गया, कैसे उसके जीवन में फिर लाइट आना शुरू हो गई, फिर लोग उन्होंने उसे गाइड करना शुरू कर दिया। इसी तरह से जो भी आपका सिनेरियो रहा पीछे का, वो चीज़ अब आपको एक एक चीज़ आपको रियलाइज़ करा रही है कि सब कुछ इस समय के लिए आपको देखना पड़ा या फेस करना पड़ा। और सबसे बड़ी बात अब जो मैं कहने जा रही हूँ, आप अपने आप में जो एक अजीब सी कशमश, कसमकश नहीं कहूँगी उसको, मैं एक कशिश कहूँगी, कशिश इन द सेंस की पावर, लाइट, कॉस्मिक एनर्जी, वो आप अपने अंदर महसूस कर रहे हैं। आपको ना अपना सोर्स पता चल रहा है। आप ये कहूँगी कि आपको वो सोर्स पता चल रहा है जहाँ से रियलिटी में आप हो, रियलिटी में जो एक्चुअल पावर आपकी है, रियलिटी में जहाँ पे आपकी एनर्जी मौजूद है आपके बॉडी सिस्टम में, उस सोर्स से आप कनेक्ट कर रहे हो, या मैं ये कह सकती हूँ जहाँ से आपकी एनर्जी कनेक्ट हो रही है यूनिवर्सल एनर्जी के साथ, वो कनेक्शन आप फिर से बना रहे हैं। यानी कि आपके माइंड में जो एक फॉग था, या फिर मैं ये कहूँ कि कॉस्मिक रेज से आपका ब्रेन या आपकी एनर्जी कनेक्ट नहीं हो पा रही थी, आपके अंदर एक धुंधलापन रहता था या आपको क्लियरिटी नहीं मिलती थी, वो क्लियरिटी अब आपको मिलना शुरू हो गई है एंड इसे आप अनुभव कर भी पा रहे हैं। बहुत सारे साइंस आपको मिल रहे हैं, बहुत सारे आपको गाइडेंस दिए जा रहे हैं, बहुत अपने आप में एनर्जी आपको खुद से फील भी हो रही है। तो यानी कि आप अपने रियल स्रोत से जुड़ रहे हैं जहाँ से आपकी एनर्जी कनेक्ट होती है, यानी यूनिवर्सल एनर्जी के साथ में आप डीपर कनेक्टेड हो रहे हैं। दूसरी नंबर बात, आप ये पता नहीं मुझे कितने लोगों ने ये फील किया, क्योंकि मुझे नहीं पता ये आज की चैनलिंग कितनों के साथ रेजोनेट होगी, I don't know, but जो भी है मैं क्लियर करके बता देती हूँ आपको।
तो जैसे कि आप ना अपने अंदर कुछ एक एक ऐसा फील कर पा रहे हैं क्या, जैसे एक filter energy, filter in the sense कि जैसे आपके अंदर से ना बहुत ऐसी एनर्जी जो है वो ख़त्म हो गई है, जो कहीं ना कहीं आपके जीवन में एक ऐसा बाउंड बना के रखी थी जहाँ से आप बाहर नहीं आ पा रहे थे। लेकिन अभी एक ऐसी आप आ, मतलब आप एक ऐसी एनर्जी को फील कर रहे हैं जहाँ देख सकते हैं, जैसे एक मिरर मिरर में हम देखते हैं तो आर पार दिख जाता है, जैसे कि आप जैसे आप जैसे हो वैसे सामने आपको मिरर दिखाता है। ऐसे ही आपके अंदर लाइट जो है वो फ़िल्टर हो रही है, आपकी उस एनर्जी को, आपके बॉडी को, आपकी बोन्स को, आपकी ब्लड को, आपके न्यूरॉन्स को एंड आपके हार्मोन्स को, सबको फ़िल्टर कर रहा है ये प्रकाश, जो ये रोशनी है, ये जो लाइट है, ये जो वेवलेंथ है, इसे कुछ भी नाम दे लो आप, ठीक है। तो ये जो वेवलेंथ है ये आपके पूरे बॉडी को फ़िल्टर कर रहा है। अब इस चीज़ में, इस बीच में ना कुछ इफ़ेक्ट भी आपको हो रहे हैं, जैसे मैंने कल भी बताया था और अभी कि थ्रोट में प्रॉब्लम आ रहा है, किसी को सेक्रल में प्रॉब्लम आ रहा है, किसी को कहीं प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम जो आप फील कर रहे हैं ना, ये इसलिए कर रहे हैं कि अभी अगर मैं स्पिरिचुअल में बात करूँ कि जो अन्नमय कोश होता है हमारा, ठीक है, अन्नमय कोश जो होता है ना, वो जब एनर्जी रिसीव करता है तो ये एक मैसेज आपको दे रहा होता है आपका बॉडी कि आपकी बॉडी ऊर्जा रिसीव कर रही है, पावर रिसीव कर रही है और वो अपने आप पे बूस्ट हो रही है, कम हील कर रही है कम्प्लीटली, ठीक है। तो ये एक मैसेजेस आपको मिल रहा है बॉडी लेवल पे कि आपके जो जिस जिस पार्ट पे मेजर इशू है या फिर आपको कोई डिजीज़ है या कोई बीमारी आप, क्योंकि हमें अंदर का पता नहीं है ना, हम बाहर से जानते हैं, हम अंदर की नहीं पता, लेकिन ये जो फ्रिक्वेंसी है ये आपके किसी भी बीमारी को, कोई भी डिजीज़ है उसको ना डीप लेवल पे हील एंड फिल्टर कर रही है और उसको सामने भी बता रही है कि आपके अंदर ये इशू है, ताकि आप उस पर काम कर पाओ। क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें होती है ना, कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिसका पता नहीं चल पाता, लेकिन हम उससे परेशान हो रहे होते हैं। तो ये एक तरह से फ़िल्टर का काम कर रही है इस समय एनर्जी। तो आपको ना ये कह सकते हैं कि आपको आर पार देखा जा सकता है और उससे पहले आपकी बॉडी की, यानी कि जो सोलर इक्लिप्स है, तब तक आपकी बॉडी की फुल ऑन फिल्टर एनर्जी हो रही है, यानी एनर्जी क्लीन हो रही है, आपको एक तरह से माजा जा रहा है, साफ किया जा रहा है, और ताकि आपको अपना प्रतिबिंब दिखाई दे। प्रतिबिंब को क्या कहते हैं, I don't know उसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, मैं नहीं याद कर पा रही हूँ अभी। प्रतिबिंब मतलब सेल्फ रियलाइजेशन, शायद उसे यही कहते हैं, ठीक है।
आपका प्रतिबिंब आपके अंदर ही दिखाई पड़ेगा। जैसे कि एक पानी, पानी शांत पानी है और उसमें हम खड़े हो जाएं तो हमारा प्रतिबिंब पानी में दिखाई पड़ता है, ठीक है। इसी तरह हम अपने शरीर में अपने उस रियल प्रतिबिंब को, इस, उस रियल सेल्फ को देख पाएंगे जो ऑलरेडी हमारे अंदर मौजूद है, क्योंकि हमने जाने अनजाने में बहुत सारी वेवलेंथ से कनेक्ट किया था, क्योंकि हमने पैसे के बारे में भी सोचा, इंसानों के बारे में भी सोचा, दोस्तों के बारे में सोचा, प्यार के बारे में सोचा। हम बहुत सारी फ्रिक्वेंसियों से कनेक्ट होकर के हमने अपने अंदर एक जाल बनाया था, ठीक है। एक मकड़ी की तरह हमने अपने आप को बुन लिया था, फंसा के रखा था। अभी वो इस समय जो फिल्टर एनर्जी मैं बता रही हूँ, इस समय वही रिलीज़ हो रहे हैं, वही कट ऑफ हो रहे हैं। कुछ लोग आपसे की लाइफ से जा रहे हैं तो जाने दीजिए, परेशान नहीं हुई है, क्योंकि वो सारी चीज़ें छट रही हैं, कट ऑफ हो रही हैं, ठीक है, ताकि आपकी जो रियल वेवलेंथ है वो बाहर आए और जिसमें आप अपने प्रतिबिंब को देख पाएँ, अपने सेल्फ, सेल्फ लेवल को देख पाएँ। तो यहाँ आपकी ये एनर्जी आपके सेल्फ रियलाइजेशन के लिए काम करेगी। अब ये अभी भी आप महसूस कर सकते हैं, इन दिनों आगे की आगे की एनर्जी में महसूस कर सकते हैं, या फिर इलेवन इलेवन पोर्टल तक भी आप महसूस कर सकते हैं। इस एनर्जी का टाइमलाइन नहीं है, मैं ये बता दूं, क्योंकि जो मैं ये बता रही हूँ इसका कोई टाइम फिक्स नहीं है, टाइम ऑफ पीरियड नहीं है। इसे आप जब भी सुन रहे हो, जब भी आपको मौजूद हुई है, it means कि इस समय आप उस प्रोसेस से गुजर रहे हो और इस समय आपको इस नॉलेज को जानना बहुत ज़रूरी था, तभी वो आप तक ये पहुँची है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी हो गई। और एक बड़ी बात मैं कहना चाहूँगी, थोड़ी सी वीडियो लॉन्ग हो सकती है, कि कोई जो एडिक्शन रही है आपकी, ये एडिक्शन इस समय आपकी जा रही है, किसी भी तरह की हो, ड्रिंकिंग की हो या फूड की हो या कुछ भी हो, ठीक है, वो आपको पता होगा। मैं इतना कहूँगी कि जो एडिक्शन है आपकी, इस समय आप उस एडिक्शन से बाहर आ रहे हो। और जो आप खुद को दूसरों से कंपेयर कर रहे थे पिछले काफ़ी समय पहले, इस समय आप अपने अंदर कंपेयरनेस वाली एनर्जी से बाहर आ रहे हैं। आपको अपनी रियल जो, जो रियल सेल्फ है, या फिर मैं कहूँ आपका जो रियल वजूद है, वो आपको समझ में आ रहा है कि आप, आप, आप हो और आप अपने आप में बहुत हो, यानी कि वननेस की तरफ आप बढ़ रहे हो, यानी कि आप अपने आप में ही कंप्लीट हो, आप इनकम्प्लीट नहीं हो। अब तक आप अपने आप में कम इनकम्प्लीट महसूस करते थे और इसीलिए आप भाग रहे थे DM के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, तो आप इनकम्प्लीट महसूस कर रहे थे, बट अभी कंप्लीट हो रहे हैं आप, ठीक है। तो इस समय आप बहुत सारे आयात को अनुभव करेंगे। आयात मीन्स कि इम्पोर्ट्स, जो कि पता नहीं मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ। आयात मीन्स कि मतलब अपनी एनर्जी का बहुत बड़ा फैलाव आप देखेंगे।
और आप ये भी अनुभव कर पाएंगे कि आपका जो एनर्जी है ना, सिर्फ आपके इर्द गिर्द काम नहीं कर रहा, ये बहुत बड़े लेवल तक जुड़ा हुआ है, बहुत लोगों तक ये कनेक्टेड है। यानी कि अभी आपको ये सिर्फ आयात के अनुरूप महसूस होगा कि हम एक जैसे कि चारों तरफ एक फैलाव है, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे ये चीज़ें आपको किसी और नज़रिए से नज़र आएंगी। लेकिन मैं चाहती हूँ वो चीज़ें आप खुद से महसूस करो आगे, मैं ज़्यादा चीज़ें अभी क्लियर ना करूँ। और एक और बात कहूँगी कि यहाँ पे जो भी DM है, DF है, जो भी स्पिरिचुअल पर्सन है, जो भी यहाँ पे जो सुन रहे हैं, आप जो चाल कर रहे थे यानी कि ट्रिक्स अपना रहे थे मेडिटेशन में कि हम इतने दिन करेंगे, ये करेंगे, इससे हो जाएगा वैसा के, तो इस समय आपकी ना कोई ट्रिक काम नहीं आएगी। आप इस समय एनर्जी को मैनिपुलेट नहीं कर पाओगे और ना ही कोई आपको मैनिपुलेट कर पाएगा एनर्जीज वाइज पे। अगर जैसे मैं बात करूँ कि कोई आपसे बोले कि आपका ये चीज़ ख़राब है और आपका ये ये चीज़ हमें हील करना है, बस फॉर एग्जांपल बता रही हूँ, तो आप मैनिपुलेट नहीं हो पाओगे क्योंकि आपको पता है कि मेरा ये चीज़ ख़राब नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं जैसे मैं बोलूँ आपको कि आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक है, तो मैं आपको मैनिपुलेट कर रही हूँ कि मतलब हो सकता है कि मतलब ऐसा आपको लगे, तो हो मैं वो चीज़ बोल रही हूँ, तो आपको पता है कि आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक नहीं है, मेरा तो थ्रोट चक्रा ब्लॉक है, तो आपको जैसे मैं आपको पागल नहीं बना सकती, समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रही हूँ। वो चीज़ यहाँ पे अब आपकी जनरेट हो गई, अब आपको कोई ना पागल नहीं बना सकता एंड आपको आपकी ना तो आप किसी भी कोई ट्रिक आजमा सकते हैं, ना कोई आपके ऊपर कोई ट्रिक आजमा आजमा सकता है। जैसे कि एक दर्पण है, ठीक है, दर्पण के आर पार प्रकाश जा रहा है, ठीक है, इसी तरह आपके सामने हर चीज़ प्रकाशित हो रही है, वो रियल फॉर्म में आ रही है एंड आपको समझ में भी आ चुका है कि बहुत सारी चीज़ें क्यों आपसे बार बार टकरा रही हैं और उनका लाइफ में आने का क्या रीज़न है। Because the need to look deeper. इस समय आपको बहुत डीप देखने की ज़रूरत है और ये आपका नज़रिया भी हो चुका है। आप बहुत चीज़ों की डीप डीप सेल्फ तक कनेक्ट कर पा रहे हैं, डीप सेल्फ तक जा पा रहे हैं, ठीक है। तो ये समय बहुत कुछ लाने वाला है। सो खुद को स्टॉप मत कीजिए किसी भी चीज़ में, जस्ट जस्ट वननेस वाली एनर्जी को फील कीजिए एंड खुद को कंपेयर मत कीजिए किसी भी चीज़ से। और दूसरी नंबर बात, खुद को रोकिए मत फ्रीडम वाली एनर्जी से। इस समय जो आप अनुभव कर रहे हैं, देख रहे हैं, उसके साथ में काम कीजिए, उसको डीप ले डीप लेवल पे जाके सोचिए, देखिए, अनुभव कीजिए, क्योंकि वहीं से आपका ब्रेन जो एक्टिव हो रहा है, ब्रेन के साथ साथ में आपकी जो बुद्धिमत्ता है, जो एक रियल बुद्धिमत्ता है, वो आपकी एक्टिव हो रही है। उसके साथ साथ में आपकी सोल सोल जो है वो आपकी एक्टिवेट हो रही है, आपका डीएनए एक्टिवेट हो रहा है, आपकी लाइट बॉडी इस समय एक्टिव हो रही है, ठीक है। तो ये बहुत सारे एक्टिवेशन हैं, बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशन हैं जो आप अनुभव करेंगे। ये सिर्फ मैंने आपको एक एग्जांपल के तौर पे हर चीज़ समझाई है ताकि आपको समझ में आ पाए कि आप किस फॉर्म को फील कर रहे हो और किस फॉर्म में जी रहे हो। तो आपको करना क्या है ये मैं बता दूं, आपको गो विद द फ्लो में चलना है, ठीक है। जो जो करने का मन है वो कीजिए। दूसरी नंबर बात कि मेडिटेशन ज़रूर कीजिए। इस समय जितना हो सके अपने साथ डीप होने की कोशिश कीजिए, फिर चाहे वो म्यूजिक के साथ में या सिर्फ नॉर्मल चैंटिंग के साथ में, वो आपकी फ्री विल है, बट अपने आप को डीप कीजिए, ठीक है। डीप सोचिए, डीप देखिए। तो या गाइस ये है आपके लिए मैसेजेस। I know ये बहुत लॉन्ग वीडियो हो चुकी है, सो जो भी है कमेंट करके बताइएगा, और जिसके साथ रेजोनेट हुई है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। जिसके साथ नहीं हुई है तो उनके लिए सॉरी, हो सकता है आपके लिए ये मैसेजेस ना हो, तो कोई बात नहीं, दुखी मत होना, परेशान मत होना, अपने आप पे काम करने की कोशिश करना। तो या इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। साथ में एक बात कहना चाहूँगी कि मेरी थ्री अक्टूबर से क्लासेज शुरू होंगी, जो कि नवरात्रि स्पेशल क्लासेस होंगी, और जिसमें हम by grace and Ardhanarishvara meditations, Shiv Shakti वाला और बाई ग्रेस के साथ हम कांटेक्ट करेंगे। और बिकॉज़ एनर्जी बहुत अच्छी है तो मुझे भी नहीं पता क्या क्या होगा, लेकिन हाँ एनर्जी बहुत मेडिटेशंस हमारे होंगे। तो अगर जिसका भी सोल बोलता है मेरे साथ जुड़ने का, तो वो मेरे साथ कनेक्ट हो सकता है। तो इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।